चलत्येकेन पादेन तिष्ठत्येकेन बुद्धिमान, न समीक्ष्य परम स्थानम पूर्वमायतनम त्यजेत। नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं आपके सवालों का जवाब लेकर, यानी sawal aapke jawab hamare. एक से बढ़कर के एक जो प्रश्न आप सभी दर्शकों ने किए हैं, आइए उन प्रश्नों का जवाब देना प्रारंभ करता हूं अपने ज्ञानानुसार, अपने सामर्थ्यानुसार। नीति शास्त्र के विद्वान कहते हैं, चलत्येकेन पादेन तिष्ठत्येकेन बुद्धिमान। बुद्धिमान व्यक्ति वो है जो एक पैर से चलता है और एक पैर से स्थिर रहता है। इसका अर्थ क्या हुआ? कोई एक पैर से कैसे चलेगा? तो आगे उसका जवाब दिया, जब तक जिस स्थान पर आपको जाना हो उसकी पूरी तरह से आपको जानकारी न हो, न समीक्ष्य परम स्थानम पूर्वमायतनम त्यजेत। जब तक पहले आप जहां हैं वहां तो हैं ही, जहां जाना चाहते हैं उस जगह के बारे में आपको पूरी तरह से जानकारी न हो जाए तब तक पीछे वाले जगह को न छोड़िए। इस बात को आज के वर्तमान कार्यक्षेत्र पर जो प्राइवेट सेक्टर में लोग हैं उनके ऊपर लागू करिए। कई बार लोग ये गलती करते हैं कि नौकरी में बहुत दिक्कत आ रही है, राजनीति हो रही है, षड्यंत्र हो रहा है, मैं अब इस नौकरी में नहीं रहूंगा, मुझे दूसरी नौकरी चाहिए। और कई बार गलती क्या करते हैं कि बिना विचारे नई नौकरी न भी मिली हो, उसका कागज न मिला हो, पुरानी नौकरी छोड़ देते हैं और फिर बाद में न तो पुरानी नौकरी रही न नई नौकरी। तो हमेशा इस बात का आपको ख्याल रखना है कि शास्त्रकार कहते हैं कि चलने का क्रम अगर आप देखेंगे तो पहला पैर स्थापित होता है, फिर पीछे से दूसरा पैर उठता है। अगर पहला पैर ठीक से स्थापित न हो, दूसरा पैर आपने पीछे से उठा दिया तो हो सकता है आगे दलदल हो, दोनों ही पैर एक जगह रखने के बाद फिर फंस जाएंगे। तो एक पैर जम जाए तब दूसरा पैर। यानी बदलाव करना है जीवन में तो जरूर करिए, परंतु पहले अपने आप को आगे समझ लीजिए, स्थिर करने लायक जगह है, स्थापित करने लायक जगह है ये भी या नहीं, और फिर इसके बाद अपना दूसरा कदम उठाइए। चलिए चलते हैं आपके प्रश्नों की ओर। ये पहला प्रश्न आनंद वीर जी का है। इन्होंने पूछा है, भगवान के मंदिर में जाना जरूरी है क्या? घर में पूजा करें तो नहीं चलेगा? दोनों में अंतर क्या है? अंतर कोई नहीं है, परमात्मा तो हर जगह है, कण कण में।
लेकिन असल में हम देखें तो हम लोगों की जो कैटेगरी है धर्म के मामले में, वो सबसे नीचे वाले स्तर पे है। पहला स्तर यह है कि मानव मात्र, जीव मात्र, मानव नहीं, जीव मात्र में हम परमात्मा का दर्शन करें, कण कण में परमात्मा का हम दर्शन करें, ये पहली स्थिति है। यानी हर जगह हमें परमपिता दिखाई पड़ने लगे, ये पहली स्थिति है। दूसरी स्थिति में जब हम आए तो सब जगह तो नहीं, परंतु गुरु में, ब्राह्मण में और मंदिर में हमें देवता दिखाई पड़े, हमें ऐसा एहसास हो कि इन्हीं में देवता है, इन्हीं में भगवान है, और हम उनमें दर्शन करें। और सबसे तीसरा स्टेज ये है कि हमें सिर्फ मंदिर के मूर्ति में ही विश्वास है कि इसी में भगवान है। अब बात आती है घर में और मंदिर में क्या अंतर है। कोई अंतर विशेष नहीं है। अगर सामान्यतया देखें तो कोई अंतर विशेष नहीं है, लेकिन अगर आप इसकी गहराई में जाएं तो आपको इसके असल मतलब समझ में आ जाएंगे। पिछले दिनों मैं इसी पर बड़ा गंभीर विचार कर रहा था कि आखिर वो कौन सा कारण है जहां हमारे ऋषियों ने कहा कि मंदिर में जाओ परंतु मूर्ति को भूल कर भी मत छुओ। आखिर कारण क्या है? मैं भी सोचता हूं कि दर्शन करने गए तो क्या बढ़िया लगता तो है कि मूर्ति को छुआ जाए, मूर्ति को करीब से छू करके प्रणाम करें। मैं इस पर लगातार कई दिनों से मंथन कर रहा था और तब एकाएक जवाब दिमाग में, ये परमात्मा की कृपा, ऋषियों की कृपा, दिमाग जवाब में आ गया। वो मैं आपसे शेयर करता हूं। हो सकता है मेरा जो दिमाग कह रहा है, हो सकता है इससे अलग भी जवाब हो। एक सामान्य तर्क तो है कि मूर्ति को सीधा सीधा, क्योंकि रास्ता में यात्रा काल में सूतक लग जाता है, तो आप जब घर से निकल के चलते हैं तो आप अशुद्ध हो जाते हैं, उस अवस्था में मूर्ति को नहीं छूना चाहिए, ये सामान्य तर्क है। लेकिन असल में एक और तर्क मेरे दिमाग में आया। हर व्यक्ति के भीतर एक अलग ऊर्जा है, अपनी ऊर्जा, और मूर्ति के भीतर अलग ऊर्जा है। ध्यान से समझिएगा इस प्रश्न, इस विषय को, बड़ा गंभीर है ये। अब मूर्ति का काम ही है कि अपनी ऊर्जा से आपको प्रभावित कर देना। आप गौर कर रहे होंगे कि जब कोई ऐसे मंदिर में, मैंने इसका जवाब पहले भी इस मामले में दिया था कि बहुत भीड़ है, मंदिर भीड़ से भरा पड़ा है, इसके बावजूद आपको मंदिर में शांति मिल रही है। बहुत से ऐसे मंदिर आपको दिख जाएंगे, बहुत से ऐसे मंदिर आपको मिलेंगे जहां मूर्ति को देखते ही आप भाव विभोर हो जाएं, आपको रोमांच होने लगे, आपका रोम खड़ा हो वहां पर, यानी कहीं ना कहीं रोमांच आप महसूस करें। तो ये मूर्ति की शक्ति है। ये होता कैसे है, शक्ति जागृत कैसे होती है? तो निरंतर लोगों के puja paath से। देवताओं को शक्ति कैसे मिलती है? आपके puja paath से। जो आप puja paath करते हैं उसी से देवता शक्ति पाते हैं। तो मूर्तियों की, जब हम किसी मूर्ति की पूजा करते हैं, पहले उसमें आवाहन किया गया, स्थापन किया गया, पूजा किया, पूजन सब शुरू हो गया।
तो उसमें शक्ति जागृत होने लगी। धीरे धीरे करते करते वो मूर्ति जागृत हो गई। अब जब आप उस मूर्ति के समकक्ष जाते हैं, उस मूर्ति से स्पर्श करते हैं, तो आपके भीतर भी एक ऊर्जा है और उस मूर्ति के भीतर भी एक ऊर्जा है। आपकी ऊर्जा को वो ऊर्जा मूर्ति समाप्त कर देगी, थोड़े देर के लिए ही सही। ये वैसे ही है जैसे सूर्य के समकक्ष कोई ग्रह जाए तो उसकी ऊर्जा क्षीण हो जाती है। तो ऋषियों ने देखा कि मूर्ति के करीब जो भी जाएगा, मूर्ति की शक्ति ज्यादा है, वो सामने वाले की ऊर्जा समाप्त कर देगी। तो कहा मूर्ति के करीब जाओ लेकिन छुओ मत, स्पर्शास्पर्श से ही शक्ति खिंच जाएगी, तो मत छुओ मूर्ति को। यह बहुत बड़ा कारण था। अब एक बड़ा गंभीर विषय है, एक और खड़ा होता है कि मैंने देखा कि जो, देखिए यहां पर किसी को सामान्य और असामान्य नहीं कह रहा हूं, लेकिन समझने की आवश्यकता है। जब तक समझेंगे नहीं, बातों की गहराई में नहीं जाएंगे, रिजल्ट नहीं आएगा। कोई ऐसा व्यक्ति है जो दिन रात धार्मिक puja paath कृत्य कर रहा है, और एक ऐसा व्यक्ति है जो बेहद सामान्य है, दिन भर खाना सोना, इसके अलावा उसके जीवन में कुछ है ही नहीं। बहुत से लोग ऐसे आपको मिल जाएंगे, खाना सोने के अलावा उनके जीवन में कुछ नहीं है, यानी वो आज भी बिना पूंछ के पशु के समान ही है। वो लोग अगर मूर्ति को छुएं तो उनके पास तो ऑलरेडी कोई ऊर्जा है, वैसी है, उनके अंदर भी ऊर्जा है, लेकिन एक बेहद सामान्य सी ऊर्जा, निकृष्ट कोटि की ऊर्जा। वो कहीं ना कहीं ऐसे लोग जब जाकर के उस ऊर्जा को छुएंगे तो उस ऊर्जा को छूने से इनकी ऊर्जा में अंतर जरूर आ जाएगा। वो मामूली देर के लिए ही इनकी ऊर्जा जरूर जागृत होगी। एक बिहार और उत्तर प्रदेश के बॉर्डर के आसपास एक नदी है, कर्मनाशा नदी, जिस नदी में स्नान करने के लिए कहा जाता है कि अगर आपको स्नान करना है तो ये ध्यान रखिए कि आपके कर्मों का नाश हो जाएगा। कर्म अच्छा हो या बुरा, सबका नाश होगा। जिसके केवल बुरे कर्म हो वो, उसके लिए तो अच्छा हुआ ना, जाकर के अपने कर्मों का नाश कर ले। लेकिन जिनके कर्म अच्छे हैं वो क्यों करेंगे? तो अगर आपकी ऊर्जा जागृत है, आप दिन भर puja paath सत्कर्म करते हैं तो आपकी ऊर्जा जागृत है। आप जैसे ही उस मूर्ति के संपर्क में आएंगे आपकी ऊर्जा, ऐसा नहीं है कि वो मूर्ति आपको कुछ नहीं देगी, उस ऊर्जा के बदले वहां से भी एक ऊर्जा आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं उस ऊर्जा में और आपके वर्तमान की ऊर्जा में भेद है। आप जो ऊर्जा एकत्रित कर रहे हैं वो भौतिक सुखों को पाने के लिए है, और मूर्ति की जो ऊर्जा है वो अलग ऊर्जा है। वो ऊर्जा आपको अलग तरीके से प्रभावित कर देगी, आपके भौतिक सुखों वाली ऊर्जा में कमी आ जाएगी, या फिर यूं समझ लीजिए कि आध्यात्मिक ऊर्जा की ओर खींचेगी आपको। कई बार मूर्ति, मैं ये नहीं कह सकता कि मूर्ति से आपकी ऊर्जा ज्यादा है, लेकिन कई बार ऐसी स्थिति भी आएगी कि मान के चला जाए कि कोई एक नया मंदिर है जो शीघ्र ही अभी स्थापित हुआ है, वहां भी लोग आना जाना शुरू किए हैं, और आप बहुत धार्मिक व्यक्ति हैं, puja paath आप बहुत ज्यादा करते हैं, तो हो सकता है मूर्ति से आपकी ऊर्जा ज्यादा होगी।
पुराने मंदिरों में मूर्ति में ऊर्जा ज्यादा है, आपके में कम है, लेकिन ऐसे नए मंदिर में आपकी ऊर्जा ज्यादा है, मूर्ति की ऊर्जा कम होगी, तो आपकी ऊर्जा खींच लेगी और आपको बहुत ज्यादा वहां से कुछ नहीं मिलेगा। तो इसलिए ऋषियों ने कहा मूर्ति का सीधा सीधा स्पर्श न करो। हमारा विषयांतर हो गया, लेकिन इसी में जानकारी एक आपको दे दिया। मंदिर में शक्ति है, ऊर्जा है, जो घर में आपके घर के मंदिर में नहीं है। वहां एक सामान्य आप puja paath करते होंगे और कोई नहीं, वो भी आप नियमित नहीं करते होंगे। मंदिर में सब कुछ बेहद नियमित ढंग से होता है, भगवान के शयन से, भोजन से लेकर के हर चीज नियम से होता है। तो वहां जागृति बहुत ज्यादा है, वहां जाने से शीघ्र प्रभाव आ जाता है, जो कि घर के पूजा से नहीं होता। अनिल मिश्रा जी का प्रश्न है, रोज इतनी मृत्यु हो रही है, ये सब अकाल मृत्यु या स्वाभाविक मृत्यु? नहीं, ये अकाल मृत्यु ही कहलाएगी। जो लोग उम्र को पूरा कर चुके हैं, मान लिया जाए किसी की उम्र 70 वर्ष है, 65 या 70 वर्ष है, तो आज के लिए इतना ही मान लिया जाए। वैसे तो शतायु वर्ष हम लोग सब बन करके आए हैं, लेकिन अगर 60, 65, 70 वर्ष की उम्र में जा रहे हैं तो हम उनको अकाल नहीं कहेंगे। लेकिन जिनकी उम्र अभी 28 वर्ष है, 30 वर्ष है, 40 वर्ष है, 45 वर्ष है, तो ये मुख्यतः देखा जाए तो अकाल मृत्यु ही है। मिस्टर are MR, हाँ मिस्टर are ही हैं ये। इन्होंने लिखा है कि मैंने पढ़ा था कि छठे से छठा यानी एकादश भाव में मंगल होने से जातक चोर होता है। सुना मैंने भी है कि द्वितीय और एकादश में मंगल कई बार जातक को चोर बना देता है। हमेशा याद रखिए सूत्र है, निसंदेह अगर कुंडली में और भी ग्रह स्थितियां ऐसी हों तो ही ऐसा होगा, ये जरूरी नहीं है। बाकी की हो सकता है जातक के लग्न में ही गुरु बैठे हों, लग्न पर गुरु की दृष्टि हो तो क्या वो चोर होगा? नहीं। अब आज के इस परिवेश में जब व्यापारियों को देखिए, एक से एक बड़े बड़े व्यापारी टैक्स चोरी करें तो ये चोरी हर मामले में, केवल एक धन चोरी चोरी नहीं है। हमेशा याद रखिएगा, सोचते हैं लोग कि धन चोरी चोरी है। अगर आपके पास ज्ञान है और ज्ञान नहीं बांटते तो ये भी चोरी है। आपके पास बल है, अपने बल का इस्तेमाल नहीं करते तो ये भी बल चोरी है। चोरी का मतलब धन चोरी ही नहीं होता, कई तरह की चोरियां होती हैं। विजय कुमार जी ने पूछा है, श्रीयंत्र को सिद्ध कैसे करें, किस मंत्र का प्रयोग करें? यंत्र सिद्ध ही है, श्रीयंत्र अपने आप में सिद्ध है। अब उस जो आपके सामने आकृति है, अगर उसकी बात कर रहे हैं कि उस आकृति को सिद्ध करना है तो जपात सिद्धि, कोई भी आप श्री सूक्त का पाठ कर लीजिए, मां लक्ष्मी के किसी मंत्र का जप शुरू कर दीजिए, धीरे एक दिन में सिद्धि नहीं आएगी, निरंतर अनवरत अनवरत। एक और भी रास्ता है, अभी मैंने ऊर्जा की जो बात बताई, इस मामले में आप काम कर सकते हैं। आप किसी ऐसे मंदिर में जो बहुत प्रसिद्ध मंदिर हो, मां लक्ष्मी का मंदिर, वहां चले जाइए और मूर्ति से अपने श्रीयंत्र को स्पर्श करा दीजिए, आपके श्रीयंत्र में जागृति आ जाएगी। ऐसी कोई भी मूर्ति, मैंने जो अभी ऊर्जा वाली बात बताई है ये बहुत विचार के बाद है, ऐसा मत इसको समझिएगा कि केवल मन में आ गया मेरे तो मैंने आपको कह दिया और आप उसको हल्के में समझिए। कुछ विचारणीय तथ्य रहा है, उन सभी तथ्यों को जोड़ के ही मैंने समझा इस बात को। मूर्ति से मूर्ति स्पर्श करा करके मूर्ति को जागृत किया जाता है, उसमें ऊर्जा लाया जाता है। तो श्रीयंत्र को आप किसी भी मंदिर में ले जाकर के जागृत करा लीजिए। वैसे निरंतर पूजा करने से, लगातार पाठ करने से वो जागृत हो जाएगा।
प्रतीक पांडे जी ने पूछा है, क्या गोचर इस वक्त निष्क्रिय हो जाएगा क्योंकि देश काल परिस्थिति के अनुसार इस समय बहुत वक्त बुरा चल रहा है? साहब मैं जिंदा हूं, आप जिंदा हैं, हम सभी बैठ करके बातचीत कर रहे हैं, ये गोचर का ही तो फल है। गोचर का प्रभाव जरा समझिए। मान लिया जाए आपकी कुंडली में मार्केश चल रहा है, लेकिन उसी मार्केश में आपके लग्नेश, आपके भाग्येश या ऐसे ग्रह जो आपके जीवन की सुरक्षा करने वाले हैं, उनकी अंतर्दशा प्रत्यंतर दशा ही आ जाए, प्रत्यंतर प्राणांतर सूक्ष्मांतर ही आ जाए। ध्यान से सुनिएगा। राह चलते मैंने इसका एक बार और जवाब दिया था कि राह चलते आपकी गाड़ी से किसी ने टक्कर मार दी, आपका रोड पर ही एक्सीडेंट हो गया। अब लोग देखते ही देखते ऐसे मतलब पत्थर दिल होते जा रहे हैं कि लोग तड़प के मर रहे हैं, किसी को कोई मतलब नहीं, मर जाओ मर जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन वहीं दो लोग दौड़ के आए और आपको उठा करके हॉस्पिटल पहुंचा दिए। ध्यान से सुनिएगा, मार्केश चल रहा था, किसी ने टक्कर मारी, आप रोड पर पड़ गए, एक्सीडेंट हो गया, मृत्यु के करीब हैं, किसी ने आया, लोग दौड़ करके आए और आपको बचा ले गए। हो सकता है उसी समय आपका प्राणांतर सूक्ष्मांतर ही के समय में कुछ थोड़ी देर के लिए उस ग्रह की सुरक्षा की स्थिति आ गई थी, उसने आपको बचा लिया। तो ये जो देश काल चल रहा है, निसंदेह सभी प्रभावित हैं, लेकिन सभी मर भी तो नहीं रहे ना, सभी जीवित तो हैं। कुछ लोग पीड़ित भी हैं, बहुत से लोग पीड़ित हैं, लेकिन सभी पीड़ित नहीं हैं। पीड़ितों की संख्या कम है, जीवितों की संख्या ज्यादा है। तो हम इसको निष्क्रिय कैसे कहेंगे? यही सुरक्षा दे रहा है हमें। और अगला प्रश्न है सिद्धात्री मिश्रा जी का, सिद्धिदात्री मिश्रा जी का, इन्होंने पूछा है, विषयोग शनि चंद्र की युति से ही होता है या चंद्रमा पर शनि की दृष्टि से भी? दृष्टि से भी ये प्रभाव आ जाता है। बात तो यही होगा, दोनों का अगर दृष्टि संबंध बनेगा तो लगभग प्रभाव वही होगा। अभिनव कुमार जी ने पूछा है, क्या राहु शुक्र युति मनुष्य को चरित्रहीन बनाती है? देखिए, चारित्रिकहीनता भी एक बड़ा गंभीर शब्द है। चरित्रहीनता का मतलब क्या आप मानते हैं? चरित्रहीनता का मतलब केवल परस्त्री या परपुरुष गमन ही होगा? अपने कर्तव्य से, कर्तव्य पथ से च्युत होना भी चरित्रहीनता ही है। चरित्र का हनन, चरित्रहीन होना यानी चरित्र से हीन हो जाए, अलग हो जाए, दूर हो। हमारा चरित्र क्या है, हम किस लिए आए हैं? अगर आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखें तो इस धरा पर हम किस लिए आए हैं? मानव मात्र का जन्म किस लिए हुआ है? अगर मानव मात्र अपने कर्तव्य पथ पर नहीं चल रहा है, उदाहरणार्थ अगर आप अपने घर में ही माँ है, माँ बाप बुजुर्ग जो है उनका ख्याल नहीं रखते, आप जीव मात्र, जैसे भी मैंने थोड़ी देर पहले कहा, लोग पत्थर दिल हो रहे हैं, रोड पर कोई गिर के मर रहा हो, किसी से कोई मतलब नहीं है, तो ये चरित्रहीनता ही है। अपने चरित्र का पोषण न करना। हम जिस चरित्र को जीने आए हैं, आप अभिनेता को क्या कहते हैं? चरित्र अभिनेता। किसी का चरित्र वो चित्रण कर रहा है। तो हमारा जो चरित्र है, हम जिस चरित्र को जीने आए हैं, उस चरित्र का पालन न करना भी चरित्रहीनता है। खाली वही एक चरित्रहीनता नहीं है, यह भी चरित्रहीनता है। तो शुक्र और राहु की युति से निसंदेह चरित्रहीनता आएगी। अब हर जगह उसी चरित्रहीनता को लागू करने की आवश्यकता नहीं, फिर कई लोगों की कुंडली में ऐसा होगा, बेवजह लोग टेंशन पालते हैं।
अगला प्रश्न जो है सुदीप कुमार डोरा जी का, डोरा, इन्होंने पूछा है, अगर घर की इष्ट देवी कुछ और और खुद की इष्ट देवी कुछ और हो तो हम लोग कौन सा इष्ट देवता को माने? आपने गलत प्रश्न पूछ लिया है सर। कुल देवी होंगी, इष्ट देवी नहीं, इष्ट जो आपके लिए अपनी हो घर की। हाँ, ये हो सकता है आपके पिताजी शिव जी को मानते हो, आपकी माताजी शिव जी को मानती हो, आप चाहें तो मान लें, लेकिन एक कुल देवता कुल देवी होते हैं, वो सबको मानना ही होता है। इष्ट देवता में कोई ऐसा बंधन नहीं है। sanatan dharam इतना विस्तृत व्यापक है कि सब में वो एक ही है और एक में सब, सब में एक, हर जगह वही है। आप राम जी को मान लीजिए, श्याम जी को मान लीजिए, शिव जी को मान लीजिए, दुर्गा जी को मान लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इष्ट देवता सबके अलग अलग हो सकते हैं, कुल देवता या कुल देवी एक होती है। प्रीति तिवारी जी ने पूछा है, व्रत उपवास तिथि से करना चाहिए या दिन से? ये अलग अलग है, समझने की आवश्यकता है। जैसे गुरुवार का व्रत करना है तो इसमें तिथि की कोई महत्व नहीं, गुरुवार के दिन ही होगा। रामनवमी का व्रत करना है तो इसमें तो दिन का कोई महत्व नहीं, रामनवमी तिथि आएगी, नवमी तिथि चैत्र मास की तो रामनवमी होगा। प्रदोष करना है तो प्रदोष तिथि से होगा, इसमें दिन का कोई महत्व नहीं है। तो रविवार का व्रत करना है तो इसमें तिथि का कोई महत्व नहीं, तो दोनों अलग अलग है। मुदित जैन जी ने पूछा है, क्या शास्त्रों में समलैंगिक के लिए कोई विशेष puja paath है जिससे वह दूसरे पुरुष को सम्मोहित कर सके? मुदित साहब, यह आपकी भावना होगी, मैं इस बारे में ज़्यादा चर्चा नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मुझे आइडिया है नहीं और मैंने इस विषय पर कभी विचार भी नहीं किया कि ऐसा भी कुछ करना चाहिए। मैं ये तो नहीं कहूंगा कि ये गलत है या सही, क्योंकि ये चर्चा का मेरा विषय है नहीं। हाँ, वही जो सामान्य ये भी मैं कहूँगा तो शायद गलत ही हो जाएगा। ये हो सकता है कि स्त्रियों के लिए मैंने जो बताया था पूर्व आकर्षण का मंत्र, वो आप एक बार आजमा करके देख लीजिए, लेकिन मुझे आइडिया है नहीं इस मामले में। ये प्रश्न आपने ठीक ही पूछा, आपने गलत सवाल नहीं पूछा है। हाँ, ये अवश्य मैं कहूँगा कि मेरे पास जवाब नहीं है, आपके सवाल गलत नहीं है, इसमें कोई दो मत नहीं, लेकिन चूंकि उस दृष्टिकोण से न मैंने देखा और न उस दृष्टिकोण से मैंने विचार किया। हाँ, एज ए ज्योतिषी मुझे इस पर भी विचार करना चाहिए। देखते हैं भविष्य में इस पर जरूर कभी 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 चर्चा करूंगा कि आपको कौन सा उपाय कराया जाए जिससे आप सम्मोहित कर सकें, ऐसा कुछ कर सकें। हालांकि एक बात बता दूं कि सम्मोहन के लिए जो प्रयोग होता है वो सब पर लागू होता है, स्त्री पुरुष सब पर। तो सम्मोहन के जो प्रयोग मैं समय समय पर बताते रहता हूं, विशेष करके चंदन इत्यादि का, तो उस तरह का प्रयोग करके आप एक बार आजमा करके देख लीजिएगा। परंतु सामने वाला भी उसी तरह का होगा तभी ना, तो आप जरूर एक बार आजमा करके देख लीजिए। और अशोक वाजपेयी जी ने पूछा है, मंदिर धोने से पहले स्नान करना आवश्यक है? जी हाँ, देवताओं का वास वहां है, सीधी सी बात है, आपको पवित्र होना पड़ेगा तभी। पूनम देवी जी ने पूछा है, मुझे कभी कभी संशय होता है कि प्याज और लहसुन खाकर के puja paath करने से या मंत्र जपने से पाप लगेगा। नहीं नहीं नहीं, मैंने तो यहां तक कहा था आपको, बहुत ध्यान से सुनिएगा, कि मांसाहार करके भी अगर आप puja paath करते हैं तो कोई दोष नहीं है, लेकिन चूंकि वह हमारा आहार नहीं है, वह हमारा आहार नहीं है, प्रकृति ने हमें न तो वो आंत और न तो वो दांत दिया हुआ है। अगर प्रकृति ने हमें वो आंत और दांत दिया होता तो फिर वो हमारा आहार होता। वो हमारा आहार नहीं है। हमारे आहार की और भी चीजें हैं जो सात्विक हैं। और रही बात पूजा, याद रखिएगा puja paath से खाने पीने का कोई लेना देना नहीं है। अगर puja paath से खाने पीने का लेना देना होता तो एक से एक अघोर तंत्र साधक जो रहे हैं वो सब कुछ खाते थे, वो सब कुछ खाते थे। उनके लिए मल और मालपुआ दोनों में कोई भेद नहीं। हाँ, ये उनकी साधना की वो चरम सीमा थी जहां उनके लिए भेद नहीं रह गया था। उनके लिए सादे भोजन में और मांस में कोई भेद नहीं था। हमारे पास समस्या क्या है कि हमारे पास भेद बुद्धि है कि ये अच्छा ये खराब, हम भेद बुद्धि में जीते हैं, इसीलिए समस्या है। नहीं तो अगर आप चरम पर पहुंच जाएं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर आपको भी कोई भेद नहीं रह जाएगा, फिर आप मांसाहार भी करें, लेकिन वो सात्विक नहीं है। और फिर यहां पर एक और बात हो जाता है कि किसी जीव की हत्या करके और फिर उसे खाना। कई बार लोग कहते हैं हमने थोड़ी मारा। हाँ, आपने नहीं मारा, लेकिन आप खा रहे हैं इसलिए तो मारा जा रहा है, तो दोषी आप उतने ही हैं। तो आपने तो प्याज लहसुन की बात कही है, आयुर्वेद में इसके जिक्र हैं। इसका ये मतलब नहीं कि सबको खाना चाहिए, सात्विक है, सात्विक नहीं है, ये सात्विक नहीं है। आयुर्वेद अलग चीज है, ये सात्विक नहीं है। अब रही बात आपने खा करके puja paath कर लिया तो कोई दोष नहीं, puja paath अलग एक विधा है, आप उसे करिए। अगर आपका खान पान यही है ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अगला जो प्रश्न है ये शिवानी सिंह, इन्होंने पूछा है भोलेनाथ को दूध, दही, शहद, घी, शक्कर सभी को एक साथ मिलाकर के अभिषेक किया जा सकता है या अलग अलग करना चाहिए? नहीं, पंचामृत से अभिषेक होता है ना, तो आप पंचामृत से बिल्कुल कर सकती हैं। अलग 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 चीज है, लेकिन पंचामृत से भी होता है, वो आप करिए। प्रदन्या तिवास्कर, इन्होंने पूछा है क्या भगवान को धुले हुए वस्त्र पहना सकते हैं या केवल कोरे कपड़े ही पहनाने चाहिए? क्या आप धुले हुए वस्त्र पहनते हैं या पहनती ही होंगे? आप पहनती हैं, जैसे आप पहनती हैं, जैसे आपके घर के अन्य सदस्य पहनते हैं, वैसे ही भगवान पहनेंगे। घर के प्रतिमा को अगर आपने अलग मान लिया तो ही बात गड़बड़ हो जाती है। घर में जो मूर्ति आपने रखी हुई है वो आपके घर के सदस्य हैं। जब सूतक की बारी आती है तो सूतक आपको लगता है तो उस मूर्ति को भी सूतक लगती है, भगवान आपके घर के सदस्य बन जाते हैं। जैसे आप 12 दिन 13 दिन सूतक मनाएंगे तो 12-13 दिन वो भी सूतक मनाएंगे। त्रिदिवसीय सूतक है तो वो भी मनाएंगे, उनको भी मनाना पड़ेगा क्योंकि वो आपके घर के सदस्य हैं। तो वैसे ही हाँ, ये जरूर है कि हम परमात्मा को वो सबसे श्रेष्ठ देते हैं जो हमारे पास है। हमें वैसा देना चाहिए जो सबसे श्रेष्ठ है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि हमें रोज रोज वस्त्र नया ही लेकर के आना है। धुला हुआ वस्त्र भी पहनाइए भगवान को, कोई दिक्कत नहीं है।
और रचना शुक्ला जी ने पूछा है, क्या सुहागन को जोड़े में व्रत करना चाहिए या अकेले नहीं? ये क्या मतलब हुआ? मतलब आप ये कहना चाहती हैं कि कोई व्रत आपने किया है तो साथ साथ पतिदेव भी करें? मतलब आप चाहती हैं कि कार्यक्रम मेरा देखना पुरुष छोड़ दें? साथ होना चाहिए, दोनों साथ रहें, दोनों साथ रहें। अब जोड़े में ये तो मैं नहीं कहूंगा कि एक ने उपवास किया है तो दूसरे को भी उपवास करना पड़ेगा, ये तो मैं नहीं कहूंगा। हाँ, साथ दोनों रहें। देखिए, दोनों की अलग अलग जिम्मेवारियां हैं, ये समय के साथ चलता आया, कोई आज नया नहीं बना है। हाँ, आज के इस परिवेश में स्त्रियां काम कर रही हैं, घर का बोझ उठा रही हैं, वो सब कुछ कर रही हैं। अब ये तो मैं ये भी नहीं कह पाऊंगा कि कल से पुरुष जो है, अब वो जो करवा चौथ का व्रत होता है करती हैं महिलाएं, वो पुरुष करने लगे। अब ये उल्टी गंगा तो नहीं बहने वाली है और वो ठीक भी नहीं है, क्योंकि मैंने एक बार बताया था ना, विधान बताया था कि कर्मकांड, जितने भी इस तरह के कर्मकांड हैं उसमें स्त्रियों को होना चाहिए, तो वो आपके साथ हों, स्त्री पुरुष दोनों साथ रहें उसमें। परंतु अब एक उपवास करे दूसरा भी साथ साथ उपवास करे, ये तो नहीं कहना। और ऋचा जी ने पूछा है, यदि दातुन न मिले तो व्रत में क्या करें? ब्रश तो नहीं कर सकते क्योंकि ब्रश जूठा होता है, तो उचित तो यही है कि दातुन होना चाहिए। देखिए कितना sanatan dharam महानता है ये sanatan dharam की, इसको समझना होगा। हर चीज को जो हमारे लिए जरूरी है हम उसकी रक्षा करेंगे। गोदुग्ध चाहिए तो हम गाय की रक्षा करेंगे। कितने वो उच्च कोटि के वैज्ञानिक थे हमारे ऋषि महर्षि, वो किस उच्च कोटि के वैज्ञानिक रहे होंगे आपने कल्पना कभी किया? उन्होंने sanatan dharam से उन उन चीजों को जोड़ा जिससे इस सृष्टि की सुरक्षा हो रही है। याद रखिएगा, इस सृष्टि की सुरक्षा हो रही है। गाय वो हमारे लिए हर तरह से उपयोगी है, हर तरह से, चाहे उसका वो ऑक्सीजन छोड़ना हो या इत्यादि, हर चीज वो हर तरह से ही उपयोगी है हमारे लिए। दातुन वृक्ष, तो जब वृक्ष होंगे तब तो आपके पास दातुन होंगे, तो उन चीजों को उन्होंने हर चीज को हमारे sanatan dharam से जोड़ दिया। वैसे अगर नहीं है तो सामान्यतः ऐसे आप, हालांकि मंजन भी ठीक नहीं कि कौन सा मंजन आप लेंगे, हर मंजन में कुछ ना कुछ मिलावट है, ऐसी चीजें हैं जिससे हम शुद्धता के पैमाने पर खरा नहीं कह सकते हैं, तो शुद्धि आ ही जाएगी। सो दातुन होना ही चाहिए, दूसरा कोई विकल्प है नहीं, दातुन ही एकमात्र विकल्प है, क्योंकि ब्रश भी ठीक नहीं है इस मामले में। प्रणव प्रताप जी ने पूछा है, शरीर से मुक्त होकर नारायण में मिलने के लिए क्या करना चाहिए? नारायण को महसूस करना चाहिए। आप नारायण को महसूस करना शुरू करिए, इस शरीर के मुक्त होने से पहले आप नारायण में मिल जाएंगे, विश्वास कीजिए।
ये जरूरी है पहले नारायण को महसूस करना हर जगह, फिर जरूरी ही नहीं रह जाएगा। मैंने क्या कहा कि मोक्ष कुंडली का 12वां भाव और कुंडली का अष्टम भाव मृत्यु, मृत्यु से 5 घर आगे मोक्ष, मृत्यु का ज्ञान होना मोक्ष है। वैसे ही नारायण से मिल जाना, नारायण में मिल जाना। अगर नारायण में मिलना ही सब कुछ है तो फिर वो वेदांत के सूत्र शिवोहम, सब कुछ हम ही हैं, हमारे में अलग कुछ नहीं, मिलना तो है ही है। आप एक बात याद रखिए, इस सूत्र को गांठ बांध करके रखिए कि ये प्रणव प्रताप जी जब तक नारायण से नहीं मिल जाते, फिर से कि प्रणव प्रताप जी जब तक नारायण से नहीं मिल जाते तब तक नारायण अधूरे हैं। अब चिंता किसको करनी चाहिए, आपको या नारायण को? असल में आपकी चिंता है ही नहीं। इंसान असल में सदैव से भटका है सही दिशा में न होने के कारण। वो मोक्ष की तरफ भागता है, जबकि उसको मोक्ष की ओर भागने की आवश्यकता क्या है? मोक्ष ही आपका एक अंतिम लक्ष्य, तो मेरी नजर में लक्ष्य तो उसे होता है जिसे हम पाने के लिए कहेंगे। अंतिम परिणति आपके इस जीवन की मोक्ष ही है, आपको मोक्ष ही पाना है। आप एक व्यक्ति के छूट जाने से, एक व्यक्ति के मोक्ष न होने से यह सृष्टि अधूरी रह जाएगी, नारायण अधूरे रह जाएंगे। नारायण पूरे ही जब तभी होंगे जब सब उनमें जाकर के मिल जाएं। तो इसके लिए हमें क्यों प्रयत्न करना? हमें तो अपने कर्तव्यों को बस पालन का करना है। मोक्ष के लिए लालायित हमसे ज्यादा नारायण होंगे, क्योंकि उनको अपने से हमें जोड़ना है। जब हम उनसे जुड़ेंगे तब वो पूर्ण होंगे। कुछ ज्यादा अंतर नहीं है। आप उसके लिए आपको अलग कुछ नहीं करना, बस अपने कर्तव्य पथ पर चलते रहिए, नारायण से मिल जाएंगे, उसमें कुछ नहीं करना। और पंकज तिवारी जी ने पूछा है, कुंडली में पुत्र योग ना हो, धन योग ना हो, हम लोग कोई मंत्र का जप करते हैं या कोई पाठ करते हैं तो मंत्र अपना प्रभाव कैसे दिखाएगा? देखिए, ज्योतिष वेद का नेत्र है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं, लेकिन सब कुछ परम पिता के नीचे ही है, परमात्मा से ऊपर कुछ भी नहीं है। यह एक विधा है, एक ज्ञान। परमात्मा ने नेत्र दिया जानने के लिए कि समय से पूर्व भी तुम कुछ चाहो, सब कुछ नहीं। परमात्मा ने सारी कुंजियां हमारे हाथ में नहीं दी हुई है, कुछ उन्हीं के पास है, या समझ लीजिए सब कुछ उन्हीं के पास है। फिर भी उन्होंने कुछ कुंजी हमारे हाथ में दे दी कि इस विधा से तुम जान सकते हो, अपने भविष्य को भी तुम समझ सकते हो, देख सकते हो। अब कुंडली में नहीं है, ठीक है, लेकिन परमात्मा की अगर शरण में जाएं तो उनके पास सब कुछ है और सब कुछ मिल जाएगा। सुदामा जी की कहानी आपने सुनी होगी कि जहां श्रीहीन थे, श्रीयुत बना दिया उनको, तो वो सब कुछ बना सकते हैं, सब कुछ। हमें अपने कर्तव्य को करना है। अब सवाल उठता है हमारा कर्तव्य है क्या? असल में वो कर्तव्य नहीं है जो आपने कहा है। कुंडली में पुत्र योग नहीं है, धन योग नहीं है, तो puja paath से, यानी puja paath धन पाने के लिए, पुत्र पाने के लिए अगर आप करते हैं, ये हमारा कर्तव्य नहीं, ये हमारा कर्तव्य नहीं, इससे नहीं मिलेगा। आप अपने बाकी के जो नित्य निरंतर कर्म हैं आपके, उसका आप पालन करिए। ये जो शरीर आपने जिस उद्देश्य से लिया हुआ है उस उद्देश्य की पूर्ति कीजिए, वो सारे काम आप करिए। हां, अगर मन में कामना है तो परमात्मा पिता है, परम पिता, वो हमारी कामनाओं को इसलिए भी पूर्ण करेंगे क्योंकि हमारी कामना की पूर्ति में ही उनकी संतुष्टि है। फिर से सुनिए, हमारी कामना की पूर्ति में ही परमात्मा की संतुष्टि है। तो हमारी कामना की पूर्ति किसकी जरूरत हुई, हमारी कि उनकी? उनकी, क्योंकि संतुष्टि तो उनको मिल रही है। तो जो चीज से परमात्मा को संतुष्टि मिल रही है उसके लिए हमें क्यों परेशान होना? हमारी कामना हो, मन में हो, होगा तभी तो उनको पता चलेगा इसको क्या चाहिए। तो जब हमारी कामना को वो पूर्ण करेंगे तो वो संतुष्ट होंगे, वो खुश होंगे उससे, तो उनको खुशी मिल रही है। तो आप तो बस अपने काम में लगे रहिए। संतान पाने के लिए ही आप puja paath करेंगे, धन पाने के लिए ही आप पूजा, ये निकृष्ट कर्म है, ये निकृष्ट कर्म है, ये करने की जरूरत नहीं है। आप अपने कर्तव्य अकर्तव्य पथ पर चलते रहिए। कामना है, परमात्मा समझ लेंगे, जब उनको समझना होगा वो देख लेंगे, उनको आपको दे के खुशी मिलती है। तो प्रिय दर्शकों, ये थे आपके प्रश्नों के सवालों के जवाब। आशा करता हूं आनंद आया होगा, मुझे तो आया, आपको भी आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए। अपने sawal aapke jawab hamare के लिए ऐसे ही लिखते रहिएगा। हो सकता है अगले सप्ताह नहीं, उसके बाद वाले सप्ताह में आऊं, लेकिन ये सवाल और जब आप जवाब के जो कार्यक्रम हैं ये अत्यंत श्रेष्ठ है, आनंद आ जाता है। आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।